नमस्कार दोस्तों, gkwithrk YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम GK के 20 इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आए हैं। तो चलिए हम शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए पहला प्रश्न से। पहला प्रश्न हमारा है, विश्व का सबसे महंगा मसाला कौन सा है? विश्व का सबसे महंगा मसाला कौन सा है? ऑप्शन आपके सामने है केसर, धनिया, इलायची या फिर काली मिर्च। सही उत्तर है ऑप्शन ए केसर। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। एफिल टावर किस धातु से बनाया गया है? ऑप्शन ए तांबा, पीतल, लोहा, टीना। सही उत्तर है सी लोहा से। एफिल टावर लोहा से बनाया गया है। अगला प्रश्न है, भारतीय फिल्म और टीवी संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शन नासिक, पुणे, सूरत, दिल्ली। सही उत्तर है ऑप्शन बी पुणे। भारतीय फिल्म और टीवी संस्थान पुणे में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारतीय पेट्रोलियम संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शन है भरूच, देहरादून, हैदराबाद, ऑप्शन डी सूरत। सही उत्तर है ऑप्शन बी देहरादून। भारतीय पेट्रोलियम संस्थान देहरादून में स्थित है। दोस्तों, इस तरह का यदि आप और वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को subscribe जरूर कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल में आपको इस तरह से वीडियो देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है, पहला चावल के भूसे का बिजली संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया था? ऑप्शन है जलखेरी, ये पंजाब में है, भरूच गुजरात, विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश, सूरत गुजरात। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए जलखेरी पंजाब। पहला चावल के भूसे से बिजली संयंत्र जो बनाया गया है वो स्थापित किया गया है जलखेरी में, और जलखेरी कहाँ पर स्थित है? पंजाब में है। अगला प्रश्न है, असम की महत्वपूर्ण खनिज कौन सी है? ऑप्शन है ग्लिसरीन, कोयला, केरोसिन या फिर पेट्रोलियम। सही उत्तर है ऑप्शन डी पेट्रोलियम। असम की महत्वपूर्ण खनिज जो है पेट्रोलियम है। अगला प्रश्न है, गुलाब के युद्ध का क्या अर्थ है या फिर ये गुलाब का युद्ध क्या है? ऑप्शन है इंग्लैंड में गृह युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध और चक्र युद्ध। सही उत्तर है ऑप्शन ए इंग्लैंड में गृह युद्ध। इंग्लैंड में जो गृह युद्ध है इसको गुलाब का युद्ध के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, प्रमुख ग्रेफाइट उत्पादक देश कौन सा है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। Option A Sri Lanka, option B Bharat, C Singapore, D चीन। सही उत्तर है ऑप्शन ए श्रीलंका। प्रमुख ग्रेफाइट उत्पादक के देश में की सूची में नंबर वन पर जो है श्रीलंका है।
अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल क्षेत्र कहाँ पर है? Option A Bharuch, Ankleshwar, Kandla, Shimla. सही उत्तर है ऑप्शन बी अंकलेश्वर। भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल क्षेत्र अंकलेश्वर में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारतीय खनि विद्यापीठ स्कूल ऑफ माइंस कहाँ स्थित है? Option A Varanasi, Kanpur, Dhanbad, Bharuch. सही उत्तर है ऑप्शन सी धनबाद। भारतीय खनि विद्यापीठ स्कूल ऑफ माइंस धनबाद में स्थित है। दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लें और पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि जब भी हम नया वीडियो अपलोड करें इसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को पहले देख पाएँ। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। रामायण के अनुसार रूमा किसकी पत्नी थी? Option A Ram, option B Sugriv, option C Lakshman, option D Ravan. सही उत्तर है ऑप्शन, ऑप्शन बी सुग्रीव। रामायण के अनुसार रूमा सुग्रीव की पत्नी थी। अगला प्रश्न है, नाइटिंगेल ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? ऑप्शन है आपके सामने Bipin Chandra Pal, Mother Teresa, Lala Lajpat Rai, option D Sarojini Naidu. सही उत्तर है ऑप्शन डी सरोजिनी नायडू को नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे लंबी जहाज रानी नहर कौन सी है? ऑप्शन आपके सामने है गांधीनगर, स्वेज नहर, इंदिरा नहर या फिर साबरमती नहर। सही उत्तर है ऑप्शन बी स्वेज नहर। स्वेज नहर विश्व की सबसे लंबी जहाज रानी नहर के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, स्वेज नहर का निर्माण कब हुआ था? ऑप्शन है सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी, उन्नीस सौ अठासी ईस्वी, अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी, अठारह सौ इकसठ ईस्वी। सही उत्तर है ऑप्शन सी अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में स्वेज नहर का निर्माण हुआ था। अगला प्रश्न है, सुनामी का मुख्य कारण क्या है? ऑप्शन है भूकंप, अतिवृष्टि, अनावृष्टि, चक्रवात। सही उत्तर है ऑप्शन ए भूकंप। सुनामी भूकंप के वजह से आता है। अगला प्रश्न है, वर्ष का सबसे छोटा दिन कौन सा है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ऑप्शन आपके सामने है बाईस दिसंबर, इकतीस दिसंबर, छब्बीस दिसंबर, एक मई। सही उत्तर है ऑप्शन ए बाईस दिसंबर। बाईस दिसंबर को वर्ष का सबसे छोटा दिन होता है। अगला प्रश्न है, रिएक्टर सेल से क्या मापा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है वायु की तीव्रता, भूकंप की तीव्रता, वर्षा की तीव्रता या फिर जल की तीव्रता। सही उत्तर है ऑप्शन बी भूकंप की तीव्रता। ठीक है, रिएक्टर सेल से यानी कि रिएक्टर स्केल होता है, इससे भूकंप भूकंप की तीव्रता को मापा जाता है। अगला प्रश्न है, वायुमंडल के कौन से भाग में ओजोन गैस पाया जाता है?
प्रश्न ऑप्शन आपके सामने है, खगोल मंडल, सूर्यमंडल, वायुमंडल, समताप मंडल। सही उत्तर है ऑप्शन डी समताप मंडल। क्या उत्तर है? समताप मंडल। वायुमंडल के कौन से भाग में ओजोन गैस पाया जाता है? तो समताप मंडल में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, गोवा शहर किस नदी किनारे, किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन आपके सामने है कावेरी, अलकनंदा, कृष्णा और मंडावी, मंडोवी या फिर मंडावी जो भी है। तो देखिए गोवा शहर जो स्थित है वो मंडावी नदी के किनारे स्थित है। अगला प्रश्न है और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी है, ट्रैफिक सिग्नल में पीला रंग का क्या अर्थ होता है? ऑप्शन आपके सामने है, ठहरिए, इंतजार कीजिए, जाइए या फिर इनमें से कोई नहीं। आप इस प्रश्न के माध्यम से, इस इमेज के माध्यम से समझ सकते हैं। ट्रैफिक सिग्नल का में जो पीला जो होता है कलर, जैसे ये रेड हो गया, पीला और ग्रीन। तो देखिए पीला जो यहाँ पे कलर होता है इसका मतलब होता है इंतज़ार कीजिए, ठीक है। जाइए मतलब ग्रीन सिग्नल, ठहरिए मतलब रेड, और यदि पीला जल रहा है तो इसका मतलब है कि थोड़ा सा आप इंतज़ार कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। धन्यवाद।